श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि आज है 4 फरवरी यानी कि माघ महीने के रविवार की दसवीं तिथि। बहुत ही प्यारा सा ये दिन है। अगर आपको अपनी फैमिली में, परिवार में बहुत सारी खुशियां चाहिए कि आपका पूरा परिवार हमेशा खुश रहे, चाहे आपके हस्बैंड हो, वाइफ हो या फिर आपके बच्चे हों, तो ये वीडियो आपके लिए है। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा। कुछ भी नहीं करना, बस एक दीपक लगा देना, थोड़ा सा तरीके से सही जगह पे लगाना और क्या चीज़ों को डाल करके लगाना है जिससे हमारा परिवार हमेशा खुश रहे, ठीक है। तो इस वीडियो में माघ रविवार की दसवीं तिथि पे करने वाले चार बहुत ही प्यारे से उपाय की बात करेंगे जो कि आप सबको ज़रूर करना चाहिए, ठीक है। चलो सबसे पहले हम लोग उपाय की बात करते हैं जो कि आपकी फैमिली में अगर धन संपदा को लेके बहुत ज़्यादा कमी है, माँ लक्ष्मी का वास नहीं है, या फिर आप कर्ज में डूबे जा रहे हैं, चाहे वो बैंक का लोन है या फिर आप किसी से पैसे ले रखे हैं, पैसे वापस ही नहीं कर पा रहे, इस उपाय को करेंगे, ठीक है। समझिएगा, यहाँ पे आपको एक पेड़ दिख रहा होगा, ये है वट का पेड़, जिसको हम लोग बरगद का पेड़ भी कहते हैं। कौन सा पेड़? बरगद का पेड़। आपको यहाँ पे जाना है। कब जाओगे? आज के दिन जाना है, शाम के टाइम पे प्रदोष काल में। साथ ही साथ आपको दो सामान भी लेकर के जाने होंगे। वो दो सामान कौन से हैं? पहला आपके सामने दिख रहा होगा दीपक, ठीक है। जो दीपक आपको लोगे उसमें गोल बत्ती का दिया लगेगा और उस दीपक में आपको डालना होगा घी। अब घी की बात आती है तो आप भले ही इस उपाय को मत करो, लेकिन अगर घी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो गऊ माता का ही घी आपको लेना है, ठीक है, समझे। तो यहाँ पे दीपक की बात हमने कर ली है। साथ ही साथ आपको दो लौंग भी ले जाने हैं। लौंग को ले जाते टाइम एक चीज़ का ध्यान रखेंगे, दो तरीके के लौंग होते हैं। एक लौंग में क्या होता है ना, उसका जो फूल होता है वो टूटा हुआ होता है। हमें ऐसा नहीं चाहिए, हमें ऐसा लौंग लेना है जिसमें फूल इस तरीके से हों, ठीक है। दो लौंग कोई सा भी लेना और इस सभी चीज़ों को लेके पहुंच जाएंगे कहाँ पे? वट वृक्ष के नीचे जाएंगे और वहीं पे वट पेड़ के नीचे ही आपको उसी गोल बत्ती का दिया आपको लगाना है वटकेश्वर महादेव के नाम से। किसके नाम से? वटकेश्वर महादेव के नाम से दीपक लगाएंगे। जिस भी कारण से आपके घर में धन संपदा नहीं है, कर्ज की समस्या बढ़ती जा रही है, उसकी कामना करते हुए आपको दो लौंग जो हैं वो उसमें समर्पित कर देने हैं। जो भी व्यक्ति रविवार की दसवीं तिथि के दिन वट वृक्ष के नीचे घी का दिया गोल बत्ती का शाम के टाइम पे प्रदोष काल में दो लौंग डाल करके जला देता है, उनके घर में कभी धन को लेके कोई कमी नहीं होती, हमेशा माँ लक्ष्मी का वास उनके घर में बना हुआ होता है, ठीक है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं कि इस उपाय को सिर्फ महिलाएं ही कर सकती हैं, घर का कोई भी सदस्य इस उपाय को कर सकता है। तीन रविवार करके देख लीजिए, वट पेड़ के नीचे, पीपल पेड़ के नीचे भूल कर भी मत जाना, बरगद पेड़ के नीचे इस उपाय को करना होगा, ठीक है, समझे। तो यहाँ पे हम लोगों ने पहले उपाय की बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं रविवार की दसवीं पे करने वाले हम लोग अपने दूसरे उपाय की। तो यहाँ पे फोटो दे करके आपको समझ में आ गया होगा कि ये दूसरा उपाय हमें किसके लिए करना है।
अगर आपकी बॉडी में कहीं पे भी पेन होता है, बीमारी के लिए उपाय नहीं है, अगर आपकी बॉडी में कहीं पे भी पेन हो रहा है, चाहे वो सर का दर्द है, चाहे वो कमर का दर्द है, या फिर बॉडी में कहीं पे भी आप बहुत दर्द महसूस करते हैं, तो आपको क्या करना है, सात चने की दाल लेना, गिन करके लेना है। कितनी? सात चने की दाल लेंगे और आपके घर के में या फिर आपके घर के आसपास कहीं पे भी महादेव का शिवलिंग हो, घर पे हो घर पे करो, बाहर हो बाहर करो, आपको एक तांबे के लोटे में इस तरीके से जल भरना, ठीक है। जल को लेकर के और उन सात चने की दाल को लेके महादेव के शिवलिंग के पास पहुंचेंगे। सुबह, दोपहर, शाम, रात कभी भी इस उपाय को करो। फेस रखेंगे उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन। एक लोटा जल महादेव के शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए समर्पित करेंगे, ठीक है। जल को यहाँ पे समर्पित करने के बाद में आपके पास में जो सात चने की दाल है ना, उन सात चने की दाल को यहाँ पे ओम नमः शिवाय बोलना है। यहाँ पे श्री शिवाय नमस्तुभ्यम नहीं बोलना आपको, आपको ओम नमः शिवाय बोल करके उन सात की सात चने की दाल को एक साथ समर्पित करेंगे, एक एक करके नहीं, एक साथ समर्पित करेंगे। महादेव से विनती करेंगे, प्रार्थना करेंगे, हमारे शरीर में या फिर हमारे घर का ये इंसान बहुत ज़्यादा बीमार है, बहुत ज़्यादा परेशान रहता है, आप उसे ठीक कर दें। नाम और गोत्र बोलेंगे। उसके बाद में इन सात चने की दाल को यहाँ से उठाएंगे। जिस भी बॉडी में आपके, जो भी इंसान आपके घर में जिसको दर्द की समस्या बहुत ज़्यादा है, उस इंसान को ओम नमः शिवाय बोल करके खिला देना। उसको दर्द की दवा की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, उसकी जो दर्द होंगे धीरे धीरे करके ख़त्म होना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। करिएगा ज़रूर इस उपाय को। रविवार की दसवीं तिथि है, हमेशा बहुत ही कम रेयर देखने को मिलती है कि जो दसवीं तिथि रविवार के दिन पड़ जाए, ठीक है। तो करिएगा ज़रूर सभी लोग। तो यहाँ पे हम लोगों ने बात कर ली है अपने दूसरे उपाय की। आगे बढ़ते हैं, इस वीडियो में हम लोग अपने तीसरे उपाय की बात कर रहे हैं, बहुत ही ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। तो ये तीसरा उपाय सबसे पहले समझ लो कि इसके फ़ायदे क्या होंगे। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दो और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं दसवीं तिथि पे करने वाले तीसरे उपाय की। इसके फ़ायदे समझ लो, ये है क्रोध को ख़त्म करने के लिए। मतलब कि अगर आपके घर में कोई ऐसा इंसान है जिसको गुस्सा बहुत आ रहा है, क्रोध बहुत आता है, तो आप इस उपाय को करेंगे, ठीक है। समझिएगा, यहाँ पे हमें लेने होंगे दो सामान को, ठीक है, लेकिन वो दोनों सामान ज़्यादा मात्रा में होने चाहिए। समझिएगा, यहाँ पे आपके सामने चावल दिख रहा है तो इकतीस चावल के दाने लेंगे, गिन करके थर्टी वन चावल के दाने लेंगे। अब चावल के दाने के साथ में आपको लेना होगा इस तरीके से बेलपत्र। बेलपत्र भी कितने लोगे, इकतीस ही बेलपत्र लेंगे। यहीं पे काफ़ी लोग परेशान हो जाते हैं, भैया हमें एक बेलपत्र नहीं मिलती, आप कहाँ इकतीस इकतीस बता रहे हो, ठीक है। तो सुनो, अगर मान लेते हैं आपको बेलपत्र नहीं मिलती है तो आपने 31 चावल के दाने लिए हैं, साथ ही साथ बेलपत्र की जगह पे 31 चावल के दाने आप और ले सकते हो, ठीक है। इनको लेंगे और लेकर के एक तांबे के लोटे में जल भरेंगे और पहुंच जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास से। मन है मंदिर में करो, मन हो अपने घर पे कर सकते हैं। सुबह दोपहर शाम रात कभी भी इस उपाय को कर सकते हो, ठीक है। समझिएगा यहाँ पे महादेव का कौन सा नाम बोलना है और कैसे इस उपाय को करना है, ठीक है। आपके पास में 31 बेलपत्र है, आपके पास में 31 चावल के दाने हैं, हैं कि नहीं है। सबसे पहला काम करोगे, जो आपके पास में चावल के दाने हैं, एक चावल का दाना समर्पित करेंगे और इसी चावल के दाने के ऊपर एक बेलपत्र, फिर एक चावल का दाना, फिर बेलपत्र, फिर एक चावल का दाना, फिर बेलपत्र, यानी इसी तरीके से ऑल्टरनेट तरीके से आपको पहले चावल चढ़ाना है, फिर बेलपत्र, फिर चावल, फिर बेलपत्र, एक चावल एक बेलपत्र, एक चावल एक बेलपत्र, इस तरीके से समर्पित करेंगे। समर्पित करने के बाद में श्रमभेश्वर महादेव, फिर से बोल रहा हूँ सुनिएगा, श्रमभेश्वर महादेव के नाम से आपको उन सभी चीज़ों को समर्पित करना है, चढ़ाना है, महादेव से विनती करना है। महादेव हमारे घर का इंसान है, बहुत ज़्यादा क्रोध करता है, बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है, आप इसके गुस्से को शांत करें, आप इसकी जो भी मतलब कहते हो क्रोध को शांत करना, आप उसे शांत कर दें। इतना समर्पित करने के बाद में महादेव से विनती करेंगे, 2 मिनट श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करेंगे। बहुत ही स्पेशल उपाय है। इस उपाय को हमेशा नहीं किया जाता, सिर्फ और सिर्फ दसवीं तिथि पे ही करते हैं। सिर्फ एक बार करके देख लीजिए, आपके घर का जो इंसान क्रोध कर रहा है, गुस्सा कर रहा है, उसके गुस्से को, उसके क्रोध को ख़त्म करने का ये बहुत ही शानदार उपाय है, ठीक है, करिएगा ज़रूर। तो यहाँ पे हम लोगों ने 3 उपाय की बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में हम लोग अपने चौथे उपाय की तरफ, और यह चौथा उपाय भी सिर्फ और सिर्फ दसवीं तिथि पे ही किया जाता है और किसी भी दिन नहीं करते, ठीक है। देखो अब कहोगे भैया इस उपाय के सबसे पहले फ़ायदे की हम बात कर लेते हैं। इसके 2 फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा तो ये है कि अगर आपको अपने घर के रिलेशन को मजबूत करना है, स्ट्रॉन्ग करना है, तो आप इस उपाय को करेंगे। दूसरा, आप इस उपाय को अपनी इच्छा पूर्ति के लिए भी कर सकते हैं। कोई विश है, कामना है, तो उस कामना की पूर्ति के लिए भी कर सकते हैं, ठीक है। समझिएगा, यहाँ पे आपके सामने दिख रहा होगा काला तिल, तो आपको लेनी है एक चुटकी काला तिल, ठीक है, ले लिया। साथ ही साथ आपको लेना होगा इस तरीके से हल्दी, छोटी सी कटोरी लेना, उसमें आपको हल्दी डालना है, हल्का सा पानी डालना, बहुत ही थोड़ा सा, और उसके बाद में उसमें एक चुटकी काला तिल डालना। अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद में एक तांबे का लोटा लेंगे जिसमें जल भरेंगे और इन सभी चीज़ों को लेकर के पहुंच जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। फेस रखना होगा उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन। जो आपके हाथ में काला तिल है जिसमें आपने हल्दी मिक्स कर रखा है, जिस भी वजह से आपके घर में प्रॉब्लम्स बढ़ रही हैं, कोई इंसान क्रोध कर रहा है, गुस्सा कर रहा है, किसी भी कारण से आपको उसको लेना है, अपनी इच्छा बोलनी है। श्रमभेश्वर महादेव, यहाँ पे भी आपको श्रमभेश्वर महादेव का नाम लेकर ही उस काले तिल को समर्पित कर देना। जिस भी वजह से आपकी फैमिली में प्रॉब्लम है, कोई इंसान गुस्सा कर रहा, क्रोध कर रहा है, इच्छा नहीं पूरी हो रही है, उस कामना का स्मरण कर देना और उस काले तिल को समर्पित कर देना। कभी भी लाइफ में आपके घर में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, हमेशा आपका परिवार खुश रहेगा। ठीक है, तो इस पूरी वीडियो में हम लोगों ने रविवार की दशमी पे करने वाले चार उपाय की बात की है। जो उपाय आपको सबसे अच्छे, सबसे प्यारे लगते हों, उन उपाय को आप कर सकते हैं। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी जितने भी लोग मेरी इस आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।